So hello everyone, this is Doctor Vishal Johari और आज हम पढ़ने वाले हैं अपने ब्लड का एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, अपना iron deficiency anemia. और देखो क्या होता है, अगर आपने मेरी अनीमिया की वीडियो नहीं देखी तो देखो लिंक पहले आई बटन पे है, आप जाके अनीमिया की वीडियो देखो, तभी आपको ये वीडियो और अच्छे से समझ में आएगी। तो आपको iron deficiency anemia और डिटेल में एक्सप्लेन करता हूँ कि इसके कॉजेस क्या होते हैं और क्या इसका सिम्टम होता है। अब मैंने आपको ये अनीमिया की वीडियो में बताया था, एक अपना होता है आरबीसी, और आरबीसी के क्या अंदर प्रेजेंट है, आरबीसी के अंदर प्रेजेंट अपना होता है हीमोग्लोबिन, और हीमोग्लोबिन के कारण ही अपना रेड कलर आता है आरबीसी में। तो हीमोग्लोबिन में भी दो पार्ट हैं, एक हीम और एक ग्लोबिन वाला पार्ट। और उसका तो हीम वाला पार्ट जो है वो किससे बनता है, वो अपना बनता है आयरन से। ये मैंने आपको मेरी बायोकेमिस्ट्री की वीडियो में भी पढ़ाया है। अब मान लो आपकी बॉडी के अंदर क्या है, आयरन की कमी हो गई, या तो आप अच्छे से खा नहीं पा रहे हो या फिर अपना एब्जॉर्ब नहीं हो पा रहा अपनी डाइजेस्टिव ट्रैक से, तो क्या होगा, अगर आयरन आपकी बॉडी में नहीं, आयरन की डेफिशिएंसी हो गई तो आपका हीमोग्लोबिन नहीं बन पाएगा, और अगर हीमोग्लोबिन नहीं बन पाएगा तो आपकी आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन नहीं होगा, और अगर हीमोग्लोबिन की कमी हो गई आरबीसी के लेवल में तो क्या होगा, हीमोग्लोबिन क्या करता है, अपने ऑक्सीजन को कैरी करता है। तो अगर हीमोग्लोबिन ही नहीं आरबीसी में तो आपकी आरबीसी की ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी कम हो जाएगी और आपका हो जाएगा अनीमिया। Is that clear? तो iron deficiency anemia most common type का अनीमिया है जो कि इंडिया के अंदर होता है। और क्यों होता है, क्योंकि आयरन की डेफिशिएंसी हो जाती है बॉडी के अंदर। अब मैं आपको बताऊं कॉजेस के किन किन कारणों से iron deficiency anemia होता है। सबसे पहला कॉज होता है डिक्रीज इनटेक, कि अपन क्या कर रहे हैं, खाने में ही अपन ना आयरन नहीं ले रहे, अपन ना बिल्कुल भुखमरी की कंडीशन हो रही है।
अरे भाई, अरे भाई सुनो ना, ये ये अपना खुजली है ना, ये भी सूखता जा रहा, कुछ बताओ ना इसको।
क्या होगा सर्किट आज? हाँ मैं मैं बड़े बहुत बढ़िया आप लिया है, मैं यही बताना चाह रहा था। अब क्या होगा, जैसे कि ये है, अब बेचारा कमजोर बच्चा है, कुपोषित बच्चा अपन को दिख रहा है, क्यों? क्योंकि अच्छे से खाना नहीं खा पा रहा। अगर आप अगर तुम खाने में खाना अच्छे से नहीं खाओगे, अगर तुम्हारा जो डाइट है उसमें आयरन नहीं होगा तो क्या हो जाएगा, आपका हो जाएगा iron deficiency anemia. तो भैया इसको जाओ कुछ खिलवाओ, बड़ा भाव नहीं, अच्छा खाना खिलवाओ जो आयरन मिले, जैसे पालक वगैरह खिलवाओ।
चल तेरे को बड़ा पाव खिलवाता, खाकड़ा पापड़ा खिलवाता हूँ।
तो अब आपको बताता हूँ अब क्या होता है, यही मैं आपको समझाना चाह रहा था। अगर आप डिक्रीज इंटेक लेते हो, खाने में आपका आयरन नहीं है तो क्या हो जाएगा, बॉडी में आयरन की डेफिशिएंसी हो जाएगी। फिर क्या होता है, इंक्रीज ब्लड लॉस। अगर मान लो आपकी बॉडी में दो तरीके का ब्लड लॉस आपको देखने को मिलता है, एक होता है acute blood loss, blood loss को हम बोलते हैं हीमोरेज। अगर एकदम से होगा, आपको चोट लग गई तो होगा एक्यूट हीमोरेज। दूसरा एक होता है क्रॉनिक हीमोरेज। क्रॉनिक मतलब धीरे धीरे करके आपकी बॉडी से ब्लड लॉस हो रहा है। किन किन कंडीशन में होगा क्रॉनिक हीमोरेज, जैसे कि अपना इंटेस्टाइन के अंदर वॉर्म हो गए, अब हुक वॉर्म वगैरह रहते हैं, वो क्या करते हैं, इंटेस्टाइन से खून चूसते जाते हैं, तो धीरे धीरे करके आपका क्रॉनिक हीमोरेज हो जाएगा। और फिर अपने पेप्टिक अल्सर कंडीशन में पाइल्स हो गया, पाइल्स में भी क्या होता है, बहुत ज्यादा खून धीरे धीरे करके बॉडी से लॉस होने लगता है। और जरूरत से ज्यादा फीमेल के अंदर क्या हो, मेंसेस के टाइम में ब्लड लॉस हो जाए, उसके कारण भी iron deficiency anemia बॉडी में हो सकता है। Is that clear? इन सब कंडीशन में क्या होगा, धीरे धीरे बॉडी से खून जा रहा है तो क्या होगा, आपकी बॉडी को ज्यादा हीमोग्लोबिन चाहिए रहेगा, क्योंकि खून लॉस हो रहा है और आपकी बॉडी में हीमोग्लोबिन ज्यादा चाहिए, डिमांड आपकी बढ़ गई बॉडी की, तो उस कंडीशन में क्या होगा, आपको ज्यादा आयरन चाहिए ताकि आप ज्यादा हीमोग्लोबिन बना पाओ। फिर इंक्रीज डिमांड, जैसे मैंने आपको बताया, अगर मान लो आपकी डिमांड बढ़ गई, किन किन कंडीशन में बढ़ जाएगी, जो इन्फेंसी होती है। अब इन्फेंट किसको अपन बोलते हैं, एक साल तक के छोटे बच्चों को अपन बोलते हैं इन्फेंट। जब वो पैदा हुआ बर्थ से लेकर एक महीने तक अपन बोलते हैं नियोनेट, और फिर एक महीने से बारह महीने तक अपन बोलते हैं इन्फेंट। तो जो ग्रोइंग इन्फेंट होते हैं उनको ज्यादा आयरन चाहिए रहता है क्योंकि वो अभी बड़े हो रहे हैं तो उनको हीमोग्लोबिन बनाना है। फिर अपना आता है चाइल्डहुड। चाइल्डहुड की कंडीशन में भी अपन को ज्यादा आयरन इंटेक चाहिए। फिर एक होता है अपना प्रेगनेंसी। प्रेगनेंसी के टाइम में भी ज्यादा अपनी बॉडी की डिमांड बढ़ जाती है आयरन की, क्योंकि अपन को ज्यादा हीमोग्लोबिन चाहिए। और मेंसेस के टाइम में भी फीमेल्स को ज्यादा हीमोग्लोबिन चाहिए रहता है। फिर अपन आ गए डिफेक्टिव यूटिलाइजेशन, मतलब कि आप खा तो रहे हो आयरन लेकिन यूटिलाइज नहीं हो पा रहा। यूटिलाइज कैसे नहीं हो पा रहा? आप एब्जॉर्ब ही नहीं कर पा रहे, तो क्या मतलब, ये तो वही बात होगी, खाए अपन जा रहे हैं लेकिन एब्जॉर्ब कुछ नहीं हो रहा। किन किन कंडीशन में ऐसा होता है? जब आपको जाए माल एब्जॉर्प्शन, वो कब होता है? Due to decrease absorption in disease of stomach and duodenum. तो स्टोमक में कोई भी डिसीज हो गई उसके कारण क्या होगा, अपना आयरन का एब्जॉर्प्शन कम हो जाता है। सेम ड्यूडेनम में भी कोई भी डिसीज हो गई उसके कारण भी आयरन का एब्जॉर्प्शन कम हो जाता है। फिर बात आती है सर, अगर मान लो हो गया अपन को iron deficiency anemia तो दिखता कैसा है, तो वो मैं बताता हूँ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स। अब क्या होता है, अपन जाते हैं लैब में, लैब में आप देते हो अपने खून का सैंपल, तो उसकी इस तरीके से बनती है ब्लड की स्लाइड्स, या आपने अपने फिजियोलॉजी के प्रैक्टिकल में भी बनाई होगी। तो जब हम ब्लड का स्मेयर अपन बनाते हैं तो उसके अंदर आपको नॉर्मल कैसे दिखती है आरबीसी? नॉर्मल आरबीसी बेहतरीन दिखती है, बिल्कुल एकदम लाल कलर की होगी, गोल अपनी होगी, स्फेरिकल होगी। बट iron deficiency anemia के पेशेंट के अंदर क्या होता है, आप ध्यान से देखो, ये नॉर्मल आरबीसी का, ये नॉर्मल आरबीसी का साइज है ये वाला, और अगर आप साइड में देखो तो iron deficiency anemia में क्या हो रहा है, आरबीसी का साइज थोड़ा छोटा हो रहा है। तो वो क्यों छोटा हो रहा है साइज? क्योंकि इसके अंदर हीमोग्लोबिन ही नहीं है। सेम अगर आप देखो नॉर्मल आरबीसी बेहतरीन लाल कलर की है, लेकिन अगर आप साइड में देखो तो यहाँ पे ना लाल कलर कम है आरबीसी में। क्यों? क्योंकि हाइपोक्रोमिक है। अब लाल कलर कौन लाता है? हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन ही नहीं है तो ये अपने कैसे हो गए, हाइपोक्रोमिक हो गए, कम कलर के हो गए, साइज में भी छोटे हो गए, माइक्रोक्रोमिक हो गए। साथ साथ में अगर आप देखो आरबीसी के यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट आपको शेप और साइज दिख रहा होगा। तो iron deficiency anemia के अंदर क्या होता है, different different shape and size के अपने आरबीसी बन जाते हैं, और इसी को अपन बोलते हैं anisocytosis. Anisocytosis describe as red blood cell that are different of size. अब डिफरेंट साइज के आपको रेड ब्लड सेल दिखे, उस कंडीशन को हम बोलते हैं एनाइसोसाइटोसिस। और ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर अपना होता है किसका, iron deficiency anemia का। कुछ अपन को ऐसे भी सेल मिलते हैं जिसके अंदर ना ये आरबीसी जो है कुछ इस तरीके की दिखने लगती है, मतलब बीच में एकदम लाल लाल से दिखने लगेंगे, बाकी पूरा व्हाइट व्हाइट होगा। इसको अपन बोलते हैं टारगेट सेल। टारगेट सेल क्या होता है, तो कितनी बार आपने वो वाला गेम खेला होगा ना कि अपन उसके अंदर डार्ट फेंकते हैं, एक ऐसा ना वो रहता है यहाँ पे टारगेट रहता है, फिर आप उसके अंदर ना पिन फेंकते हो, तो उसी तरीके से कुछ दिखता है, इसलिए इसका नाम होता है टारगेट सेल। फिर एक और आयरन डेफिशिएंसी के एनीमिया अपनी आरबीसी एक और तरीके से दिखते हैं, उसको अपन बोलते हैं पोइकिलोसाइटोसिस। इसका मतलब होता है generally refer to an increase in abnormal shape of RBC. जब अपनी जो अपनी ब्लड स्मेयर है उसमें 10% से भी ज्यादा एबनॉर्मल आरबीसी देखने को मिले, उसको अपन बोलते हैं पोइकिलोसाइटोसिस, जो कि iron deficiency anemia के अंदर देखने को मिलता है। तो इस तरीके से अपन को ना ब्लड के एक स्मेयर में डिफरेंस देखने को मिलता है। फिर अपन बात करें, चलो सर आरबीसी में तो अपन को लफड़ा देखने को मिल रहा है, अब आप बताओ डब्ल्यूबीसी प्लेटलेट्स में भी आपको एबनॉर्मल देखने को मिलेगा क्या? तो बिल्कुल नहीं, डब्ल्यूबीसी प्लेटलेट्स आपको टोटली नॉर्मल देखने को मिलते हैं। फिर जब अपन इन्वेस्टिगेशन करते हैं खून के अंदर, खून के अंदर क्या होगा? अब आप बताओ आपके खून में आयरन नहीं है, iron deficiency anemia है, तो क्या होगा? सीरम में दिखेगा क्या आयरन? नहीं दिखेगा। तो बस अपने जब अपन ब्लड टेस्ट करवाते हैं तो क्या होगा, सीरम आयरन लेवल अपना डिक्रीज हो जाता है। अब बॉडी में अगर आयरन नहीं है तो बॉडी तो यही चाहेगी कि आयरन अपना आए। अपन क्या करते हैं, अपनी बॉडी ब्लड के अंदर आयरन के लिए कैपेसिटी बढ़ा लेते हैं, तो यहाँ पे total iron binding capacity increase हो जाती है। बाइंडिंग कैपेसिटी क्या हुई? अब क्या रहता है ना, कुछ प्रोटीन्स अपने ब्लड प्लाज्मा में रहते हैं, वो क्या करते हैं, जैसे ही आयरन आता है उसके साथ ऐसे बॉन्ड बना लेते हैं, चुप, एक तो चुपक जाते हैं ताकि आयरन का ट्रांसपोर्ट अच्छे से हो पाए। अब क्योंकि आयरन नहीं है आपके ब्लड में, तो ब्लड क्या करता है, ये वाले प्रोटीन जो होते हैं ना जो आयरन को बाइंड करते हैं उनका काउंट से बढ़वा लेता है। मतलब ब्लड के अंदर आयरन को पकड़ने वाले प्रोटीन्स का अपन काउंट बढ़ा लेते हैं, जिसके कारण आपको क्या देखने को मिलता है, टोटल आयरन बाइंडिंग कैपेसिटी बढ़ी हुई दिखती है। उसी के साथ साथ सीरम बिलीरुबिन जो होता है ना वो बहुत ज्यादा कम हो जाता है, आपको सीरम बिलीरुबिन का लेवल भी कम देखने को मिलता है। तो इन्वेस्टिगेशन में तीन चीज देखने को मिलती है। फिर अपन आते हैं नेल्स। तो iron deficiency anemia वाले पेशेंट के नेल्स कैसे दिखते हैं? अपन को ड्राई दिखेंगे, सॉफ्ट दिखेंगे और स्पून शेप के दिखेंगे। स्पून शेप मतलब चम्मच शेप के। अगर आप ध्यान से देखो, यहाँ पे आप देखो तो चम्मच नहीं होती इस प्रकार से, वैसे आपके नाखून देखने को मिलेंगे चम्मच शेप के, उसको अपन बोलते हैं स्पून शेप के आपके नेल्स देखने को मिलते हैं। फिर अपन आते हैं सर और क्या क्या देखने को मिलता है, तो और सिर्फ दो चीज आप और पढ़ लो, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम और रेस्पिरेटरी सिस्टम कैसा हो जाता है। सबसे पहले अर्ली ब्रेथलेसनेस हो जाती है, मतलब ऐसा ही तरीके से सांस नहीं ले पाएगा वो। फिर पाल्पिटेशन देखने को मिलेंगे पेशेंट के अंदर, और आपको ना बहुत ज्यादा इन्फेक्शन देखने को मिलेगा रिपीटेड चेस्ट के अंदर, चेस्ट आपको इन्फेक्शन ज्यादा देखने को मिलेगा पेशेंट में। फिर नर्वस सिस्टम में क्या चेंजेस आ जाते हैं iron deficiency anemia के पेशेंट में, कि पेशेंट इरिटेटेड होगा, इरिटेबिलिटी देखने को मिलेगी, बिल्कुल इरिटेटेड रहेगा, चिड़चिड़ा रहेगा। फिर कभी कभी क्या होता है ना, लॉस ऑफ कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन भी देखने को उसको मिल जाता है, मतलब बिल्कुल भी वो कंसंट्रेट ही नहीं कर पाएगा किसी चीज में। फिर हेडेक देखने को मिलेगा, बॉडी बहुत ज्यादा दुखेगी, बॉडी एक होगा, और साथ में इम्पोर्टेंसी भी देखने को मिलती है पेशेंट के अंदर कि पेशेंट है ना कितनी बार इंपोर्टेंट हो जाता है। तो ये पूरा मैंने iron deficiency आपको बताया। आप यूनिवर्सिटी में कैसे लिखना है, तो यूनिवर्सिटी में लिखने के लिए ना तो मेरे नोट्स यूज करते हो, कर सकते हो, मेरे बेस्ट नोट्स हैं, बहुत जल्द मेरी वेबसाइट के अंदर भी अवेलेबल हो जाएंगे। तो आपको पहले हेडिंग डालनी है iron deficiency anemia की, यहाँ पे ना हेडिंग गलत डाली हुई है एनीमिया, इसका पूरा होना था iron deficiency anemia. फिर डेफिनेशन लिखना, फिर लिखना कॉज कि क्यों हो रहा है। कॉज के बाद फिर कैरेक्टरिस्टिक फीचर आप एक्सप्लेन करना, जैसे मैंने करा वैसे ही करो, पहले आरबीसी का, डब्ल्यूबीसी का, फिर अपना cardiovascular system, respiratory system, nervous system. इस तरीके से आप यूनिवर्सिटी में लिखोगे तो बहुत से मार्क्स मिलेंगे। और देखो अगर तुमने साल भर नहीं पढ़ा ना तो डरने की कोई बात नहीं है।
मैं तुम्हारे लिए लाया हूं ऑनलाइन लाइव क्लासेस, जिसके जरिए तुम मात्र 20 दिन में अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लोगे। सो INSTAGRAM पे इसकी अपडेट मिल जाएगी, बहुत जल्द अपन लाइव क्लासेस लेंगे। तो लाइव क्लासेस ना ऑनलाइन होगी, डेली होंगी, डेली 2 घंटे मैं आपको पढ़ाऊंगा, नोट्स दूंगा, साथ में आपको मेरी एक फ्रेंड है वो भी इसमें हेल्प करेगी, वो डेली आपके साथ कॉल पे बात करेगी कितना पढ़ा कितना नहीं पढ़ा, तो आपको असिस्टेंट भी मिलेगा। तो बहुत जल्द अपन वो स्टार्ट करेंगे। So thanks for watching and keep learning.